Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की इस वीडियो में बस ये बताने वाले हैं, जो भी छात्र BA में हो या फिर Bsc 2nd Year में है, तो आपको ये पता होगा, BA और Bsc दोनों की बात करने वाला हूँ। कुछ छात्र Bsc में होते हैं और जियोग्राफी को ले लेते हैं सब्जेक्ट कुछ, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, आपको सेकंड पेपर लेके आऊं, फर्स्ट पेपर मैंने पहले से अपलोड कर रखा है, इस बात को आप याद रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान से समझिएगा मेरी बात को, ठीक है। तो पेपर दोनों का एक जैसा आता है, कोई उसमें चेंजेस नहीं होता है, सेम टू सेम आता है, BA का भी और Bsc का भी। अब आप जियोग्राफी का सेकंड पेपर देख रहे हैं और फर्स्ट पेपर पहले से अपलोड कर रखा है, 2022 में आने वाले क्वेश्चन जो आपका लीक हो चुका है 2022 में यही छपेगा। ये 10 से 11 क्वेश्चन आप याद करके 80% प्लस लाएंगे। मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि आपका 2022 का पेपर सबसे बढ़िया जाएगा। और आप अपने डीडी यूनिवर्सिटी की बात करने वाला हूं, गोरखपुर यूनिवर्सिटी में आप टॉप करोगे, ये मैं आपसे लिख के ले सकता हूं कि आप टॉपर बनने वाले हो। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? तो जियोग्राफी के सेकंड पेपर का नाम हो जाएगा जियोग्राफी ऑफ इंडिया, मतलब कि जो भूगोल रहेगा वो हमारे इंडिया का रहेगा। समझ रहे हो मेरी बात को, ध्यान से देख लेना। हाँ, तो याद रखना इंडिया का भूगोल के बारे में बोला गया है, क्या क्या रहने वाला है, ध्यान से देख लो सेकंड ईयर वालों। मैं आपको, आपके पास बुक नोट्स गेस पेपर जो भी है उस पर टिक लगा लो। थोड़ा सा धुंधला दिखाई देता होगा लेकिन मैं आपको सब कुछ बोल के बता रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ध्यान से समझ लेना। यहां बोला गया है भू, देखो भूवैज्ञानिक संरचना क्या होती है, इसके बारे में आपको याद रख लेना है। भूवैज्ञानिक संरचना के बारे में आपको याद कर लेना है, उसका अर्थ, उसका वर्णन पूरा अच्छी तरीके से याद कर लेना, भूवैज्ञानिक संरचना। और आपका जैसा भी पेपर होता है, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 70373278 और 38 पर आप हमें तुरंत व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, पेपर को फोटो भेजेंगे ताकि मैं उसको अच्छी तरीके से मेंशन कर सकूं, आप तक पहुंचा सकूं उसका सोल्यूशन के बारे में, समझ रहे हो। अब देखो उसके बाद में क्या आता है, दूसरे क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे। ड्रेनमा सिस्टम क्या होता है, इसको आप टिक लगा लेना। जो ड्रेनमा एक सिस्टम होता है, इस सिस्टम के बारे में आपको वर्णन करने के लिए बहुत ज्यादा पूछता है, इसको याद कर लीजिए। मानसून देख लीजिए, मानसून की उत्पत्ति कैसे होती है, मानसून जो बनते हैं, जो बादल बनते हैं, उनकी उत्पत्ति, उनका निर्माण कैसे होता है, फॉर्मेशन कैसे होता है, बहुत ही ज्यादा है आपके लिए इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन, इसको आपको याद कर लेना है मानसून की उत्पत्ति के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप टिक लगा लीजिए, पेपर 2022 में क्वेश्चन आ रहे हैं, इस बात को याद रख लेना। दूसरा क्वेश्चन आता है, तीसरा क्वेश्चन में लगाएंगे मिट्टी और प्राकृतिक वनस्पतियों का वर्णन। देखो मिट्टी के बारे में आप जानते होंगे, मिट्टी क्या होती है।
उसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। देखिए ये जो क्वेश्चन है वो हमारा हो जाएगा बॉक्साइट के बारे में। बॉक्साइट और परमाणु, बॉक्साइट की परिभाषा आप देख लेंगे, बॉक्साइट का अर्थ क्या होता है, कैसा निर्माण होता है, वो परमाणु खनिज कौन कौन से होते हैं, उसका अर्थ क्या होता है वो हम देखेंगे। परमाणु खनिज के बारे में याद कर लेना। उसके बाद में एक क्वेश्चन आता है कि विद्युत संसाधन कौन कौन से हैं, जैसे कि विद्युत के संसाधन मतलब विद्युत किस किस चीज से हम उत्पन्न कर सकते हैं, संसाधन की बात, जैसे कोयला हो गया, ठीक है, उसके बाद में पेट्रोलियम हो गया, ठीक है, और हमारे गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत के बारे में देखो, पेट्रोलियम के बारे में, ऊर्जा के, कोयला के बारे में और गैर पारंपरिक जो ऊर्जा स्रोत हैं उनके बारे में एक दो के बारे में पढ़ लेना, ज्यादा नहीं कहूंगा, अभी सब कुछ पढ़ लो, ऐसा कुछ नहीं कहूंगा, बस इतना। लेकिन कोयला, पेट्रोलियम और एक दो और। उसके बाद में यहाँ बोला गया मानव संसाधन के बारे में। अब तो हमने देखा विद्युत संसाधन, अब मानव संसाधन के बारे में, जैसे कि मानव संसाधन में अंदर क्या आता है कि जनसंख्या का विकास का निर्माण, मतलब कि जनसंख्या कैसे कैसे बढ़ती है, उसका विकास कैसे होता है। जनसंख्या विस्फोट पर एक निबंध पूछ लेता है आपसे, जनसंख्या विस्फोट क्या होता है, ठीक है, उसके बारे में आप देखेंगे। जनसंख्या बढ़ रही है तो आप कैसे रोकोगे कि वो लगाया वो लगाया ना, कहते हैं वो, हाँ, तो नर गर्भ निरोधक गोली वगैरह वो सब कुछ आपको पता होगा यार, मुझे पता है, ठीक है, कंडोम वंडोम लगा के वो सब कुछ आप जानते हो। उसके बाद आप सब ये सब कुछ जानते हो, तो उसको हम कैसे नियंत्रण करेंगे जनसंख्या विस्फोट, उसकी बात करने वाला है। राष्ट्रीय जनसंख्या, देखो राष्ट्रीय जनसंख्या नीति क्या होती है उसके बारे में आप करेंगे कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति क्या होती है। सिंचाई तो आप जानते होंगे जिसे हम सिंचाई करते हैं, सिंचाई और बहुउद्देशीय परियोजनाएं कौन कौन सी हैं, बहुउद्देशीय परियोजनाओं के बारे में पढ़ लेना, दो चार के बारे में ज्यादा नहीं कहूंगा, दो से तीन पढ़ लेना। और सिंचाई के साधन कौन कौन से होते हैं, कैसे सिंचाई होती है उत्तर प्रदेश में कैसी होती है, भारत में अंदर कैसे कैसी पाई जाती है उसके बारे में। अब प्रमुख फसलें आपको पता होगा, प्रमुख फसलें कौन कौन सी पढ़ोगे, गेहूं के बारे में, चावल के बारे में और गन्ना के बारे में और चाय और कॉफी। ये आप फर्स्ट पेपर में भी आप देखोगे वही मिलेगा आपको देखने के लिए, बड़े आराम से आप याद करोगे। हरित क्रांति जो का प्रभाव क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको मोस्ट पे टिक लगा लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है हरित क्रांति का प्रभाव, इफेक्ट ऑफ हरित क्रांति, ठीक है। उसके बारे में भारत में उद्योगों का विकास, भारत में जो उद्योग हुए हैं जैसे कि सूती वस्त्र है और सीमेंट है और जो इसका इस्पात है, ये ये उद्योग है बेटा। भारत का विकास, भारत का, भारत में जो विकास हुआ है उद्योग का, जैसे सूती उद्योग मोस्ट इंपोर्टेंट है, सीमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस्पात, इन तीन उद्योगों के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करके पढ़ लेना, आपका यहां से मिलेगा, एक फंस जाएगा पक्का। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है औद्योगिक रूप से पिछड़े क्षेत्रों की समस्याएं, उनकी संभावनाओं के बारे में। जो औद्योगिक रूप से जो पिछड़े क्षेत्र है उन क्षेत्रों की समस्याएं क्या क्या रही हैं वो, वो देखिए आप देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिवहन नेटवर्क क्या होता है, उनके सड़क और रेल के बारे में, मतलब परिवहन नेटवर्क, सड़क और रेल क्या क्या है उनके बारे में याद कर लेंगे, ठीक है। परिवहन नेटवर्क कौन कौन से, जैसे सड़क और रेलवे, तो उनके बारे में थोड़ा पढ़ लेना कि भाई रेलवे ऐसी है, पेट्रोल पंप ये है वो है, आप पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, जिसे कहते हैं मालाबार तट। तो माला मालाबार जो तट है उसके बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करना, और कह सकते हैं असम घाटी कौन कौन सी है उसके बारे में, और मालवा जो पठार है उसका विस्तार अध्ययन, मतलब कि मालवा जो पठार है उसके बारे में पढ़ लेना, थोड़ा सा पठार के बारे में एक्सप्लेन करना है, थोड़ा सा पढ़ लेना है, उसके बारे में जानकारी आपको रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनेगा और कह सकते हैं मालाबार तट के बारे में भी आपको बनेगा। तो ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन। इन क्वेश्चनों को याद करके आप 80% प्लस लाओगे। ये 10 से 11 क्वेश्चन है, आप अपने बुक नोट्स गैस पेपर में टिक लगा लेना और बाकी यही पढ़ के जाना, बाकी कुछ नहीं देखना है। चल मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.